AMAN HINDI MOVIE समीक्षा। AMAN Mohan Kumar द्वारा निर्देशित एक भारतीय युद्ध विरोधी film है। इसमें Rajendra Kumar, SAIRA BANU, BALRaj SAHNI और Chetan Anand ने मुख्य भूमिका निभाई थी। यह film Naseeruddin Shah की भी पहली film थी जिन्होंने इसमें एक छोटी सी भूमिका निभाई थी। film में प्रसिद्ध ब्रिटिश Nobel पुरस्कार विजेता Bertrand Russell का एक दुर्लभ cameo भी है। film की शूटिंग England और Japan में हुई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान रंगून पर बमबारी की गई और कई निवासी अपने परिवारों के साथ पास के जंगलों में भाग गए। BALRaj SAHNI समेत उनकी पत्नी और बेटे को भी अपना घर छोड़ना पड़ा। जंगल में बमबारी जारी रहती है और बम हमले में उसकी पत्नी की मृत्यु हो जाती है। BALRaj SAHNI बाद में भारत में एक अमीर वकील बन जाते हैं और उनके बेटे डॉक्टर गौतम, जिसका किरदार RAJENDRA KUMAR ने निभाया है, ब्रिटेन में प्रशिक्षित डॉक्टर है जो हिरोशिमा और नागासाकी के विकिरण के बाद की भयावहता से निपटने में मदद करने के लिए Japan जाने के लिए स्वेच्छा से काम करता है। लंदन में लॉर्ड Bertrand Russell ने गौतम को उनकी Japan यात्रा के लिए आशीर्वाद और शुभकामनाएं दी। रसेल एक शांतिवादी और युद्ध विरोधी विचारक जो एक cameo भूमिका में दिखाई देता है, इस उन्नीस सौ सड़सठ की film का स्वर निर्धारित करता है। BALRaj SAHNI अनिच्छा से अपने बेटे डॉक्टर गौतम को Japan जाने की इजाजत दे देते हैं। Japan पहुंचने पर डॉक्टर गौतम परमाणु रोगों के लिए एक अस्पताल में भूमिका निभाते हैं। भारत में शिक्षित SAIRA BANU द्वारा अभिनीत मेलोडा हिंदी बोलती है, हालांकि वह जापानी है। Japan के एक बुद्ध पार्क में डॉक्टर गौतम से मिलती है। मेलोडा के पिता डॉक्टर अखिरा, जिसका किरदार Chetan Anand ने निभाया है, उस अस्पताल के मालिक हैं जहां डॉक्टर गौतम काम करते हैं। कहानी हमें परमाणु हथियारों से होने वाले दीर्घकालिक नुकसान की याद दिलाने के रूप में विकिरण पीड़ितों द्वारा सहन की गई गंभीर और कभी-कभी भयानक पीड़ा से गुजरती है। जब मछुआरों का एक समूह प्रशांत क्षेत्र में फ्रांसीसी परमाणु परीक्षणों से विकिरण के संपर्क में आता है, तो डॉक्टर गौतम मछुआरों को बचाने में मदद करने के लिए एक साहसी बचाव अभियान चलाते हैं। क्रोधित तत्वों से जूझते हुए डॉक्टर गौतम मछुआरों को जीवित रहने में मदद करते हैं, उनमें से हर एक को बचाते हैं, लेकिन किस कीमत पर? Japan में बौद्ध धर्म के आगमन, उन्नीस सौ पाँच में इंडो Japan सोसाइटी के गठन और सुभाष चंद्र बोस की आईएनए को Japan के समर्थन से शुरू होने वाले भारत Japan संबंधों के संदर्भ में देखने पर यह film एक प्रेम कहानी से परे एक अर्थ लेती है।
यह परमाणु हथियारों की भयावहता, उनसे होने वाली स्थायी क्षति और एक उद्देश्य के लिए शहादत के खिलाफ एक पुकार है।